वेल, दोस्तों आज हम लोग कुछ ऐसे penny stocks के बारे में बात करने वाले हैं जो आगे चल करके मल्टी बैगर साबित हो सकता है। फ्रेंड्स अगर आप मुझे फॉलो करते होंगे तो आपको पता होगा कि जब ये यहाँ पर नीचे की साइड में प्राइस गिर रहा था उस टाइम पे मैंने यहाँ पर रिकमेंड किया हुआ था और यहाँ पर जिन लोगों ने आज टू के का इन्वेस्टमेंट किए होंगे दोस्तों, आज उनके पोर्टफोलियो में एक दिन में मात्र आप देखेंगे तो कम से कम एक में, एक दिन नहीं, एक महीने में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो कम से कम ये कंपनी 20% तक का मुनाफा दे चुकी है, लेकिन मात्र चार से पाँच दिन के अंदर इस कंपनी ने बहुत ही बढ़िया रिटर्न दिया हुआ है। फ्रेंड्स अभी भी इस कंपनी में चांस है क्योंकि इसका फंडामेंटल इतना बढ़िया है कि आपको एक बहुत बढ़िया रिटर्न दे सकता है। तो चलिए सबसे पहले इस कंपनी का एक बार फंडामेंटल देख लेते हैं, उसके बाद से फिर अपनी दूसरी कंपनी के ऊपर जाएंगे। फ्रेंड्स अगर इस कंपनी की बात करें पाँच दिन में तो पाँच दिन में देख सकते हैं आपके सामने बीस परसेंट तक का रिटर्न दे चुका है। एक महीने में उतना ही रिटर्न है, लेकिन अगर छः महीने की बात करेंगे तो जैसा कि पिछले वाले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि छः महीने में या एक साल में अभी तक ये कंपनी रिटर्न नहीं दे रही है, जबकि इसका फंडामेंटल बहुत ही बढ़िया है। तो अगर आप फंडामेंटल देख करके इस कंपनी में पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो फ्रेंड्स ये छः महीने में भी आपको कम से कम हज़ारों गुना का प्रॉफिट देने की प्रोबेबिलिटी रखता है। क्यों रखता है, आइए थोड़ा सा हम लोग चार्ट फंडामेंटल के ऊपर चलते हैं और फंडामेंटल में समझ लेते हैं कि आखिर ये कंपनी क्यों दे सकता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो एक बहुत बढ़िया मार्केट कैप है, मतलब 57 तक का मार्केट कैप है इस कंपनी का। और वहीं अगर हम इस कंपनी के आरओई और आरओसी की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं आरओसी और आरओई 40 और 33 परसेंट के मुनाफे के साथ ये आरओई और आरओसी है। फ्रेंड्स अगर इस कंपनी के बुक वैल्यू की बात करेंगे तो बुक वैल्यू भी तेरह रुपया साठ पैसा है, मतलब अगर ये अपने तेरह रुपये के पास भी आता है तो ये company multi bagger return, multifold return हमारे पोर्टफोलियो में दे सकती है। तो फ्रेंड्स इस कंपनी के ऊपर फोकस जरूर कीजिएगा, नाम देख लेते हैं, लेकिन उसके पहले एक बार फंडामेंटल में कुछ और चीज़ें हैं जिसको देखना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों देखिए, जब भी आप किसी भी कंपनी में पैसे लगाने चाहते हैं, मान लीजिए हमने कहा कि ये फंडामेंटल स्ट्रांग कंपनी है, ये मल्टीफोल्ड रिटर्न दे सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने सारे पैसे इसी कंपनी में डाल करके बैठ जाए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं जो प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक है वो थोड़ा सा कम है, लेकिन जो भी प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक है सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर प्लेजिंग नहीं है। तो यहाँ तक तो हमें सब कुछ बढ़िया दिख रहा है फ्रेंड्स। अब हम देखने वाले हैं कि इस कंपनी में डेट है कि नहीं है। तो बिल्कुल डेट नहीं है इस कंपनी में, मात्र डेट कितना है, जीरो है। अगर रिजर्व की बात करें तो रिजर्व भी बहुत बढ़िया कंपनी है। आइए फ्रेंड्स इस कंपनी के अगर हम लोग वॉल्यूम की बात करें तो आज एक दिन में वॉल्यूम बना है सात लाख तक का वॉल्यूम, इकहत्तर सॉरी इकहत्तर लाख अट्ठासी हजार तक का वॉल्यूम इस कंपनी में मात्र एक दिन में बना है। क्यों बना है? क्योंकि इसका प्राइस बहुत तेजी से ऊपर की साइड में भाग रहा है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर कंपनी का नाम देख सकते हैं, बीसीएल इंटरप्राइजेस लिमिटेड। इस कंपनी के ऊपर फोकस करिएगा। आइए अब चलते हैं अपनी दूसरी कंपनी के ऊपर। तो दोस्तों, अगर हम अपनी दूसरी कंपनी की बात करें तो दूसरी कंपनी अगर आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि इस कंपनी को हम लोगों ने बहुत नीचे जब यहाँ से स्टार्टिंग हुआ मोमेंटम, तभी से हम लोगों ने इस कंपनी को फॉलो करना चालू किया और आज के डेट में आप देख सकते हैं प्राइस कितनी तेज़ी से मोमेंटम करते हुए चला जा रहा है। मतलब ऑलमोस्ट छः रुपये तक, ऑलमोस्ट छः रुपये तक ये कंपनी भाग चुकी है। लेकिन इस कंपनी का फंडामेंटल इतना बढ़िया है कि कम से कम ये ये कंपनी भी एक मल्टीफोल्ड रिटर्न हमारे पोर्टफोलियो में दे सकती है। क्यों दे सकती है? थोड़ा सा इसके फंडामेंटल के ऊपर आएंगे और फंडामेंटल में समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसका फंडामेंटल क्या कहता है। आइए दोस्तों, अब मैं फंडामेंटल के ऊपर लेकर के आऊँगा और फंडामेंटल पर देखने से पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूँगा कि एक बार फ्रेंड्स लाइक ज़रूर कीजिएगा और लाइक करने के साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपको मेरे लाइव लेवल्स के कॉल्स चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं अपने टेलीग्राम पर लाइव में कॉल्स देता हूं। फ्रेंड्स, अगर आप विश्वास मानेंगे तो रिलायंस में आज हम लोग कई दिनों से रिलायंस में कई दिनों से एक बहुत बढ़िया प्रॉफिट अर्निंग करते चले जा रहे हैं। अगर आप देखेंगे रिलायंस में तो आज बहुत बढ़िया प्रॉफिट, ये देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी बोला था, ये देखिए रिलायंस, ये देखिए रिलायंस, विप्रो, टीसीएस को भी बोला था। तो यहाँ पर है दोस्तों, अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर मैं अपने लाइव लेवल्स के कॉल्स देता हूँ। चलिए, जो दूसरी कंपनी है, प्राइस आपके सामने है पाँच रुपया पाँच रुपया निन्यानवे पैसा और छः महीने में इस कंपनी ने 86 परसेंट तक का रिटर्न दिया हुआ है। लेकिन एक साल में मुझे लगता है कि ये कम से कम 500 परसेंट तक की रिटर्न दे सकता है। आइए इसका फंडामेंटल समझने की कोशिश करते हैं। फंडामेंटल में अगर देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर फंडामेंटल में हमें इसका मार्केट कैप कोई उतना बढ़िया नहीं है, लेकिन साढ़े चार करोड़ का मार्केट कैप। वहीं अगर डेट की बात करें तो बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है। प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक भी बहुत बढ़िया है। करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज आप देखेंगे तो करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटी से अगर ज़्यादा होता है तो वो कंपनी एक बढ़िया मानी जाती है। बुक वैल्यू का अगर आप दोस्तों बात करेंगे तो 9.43 तक का इसका बुक वैल्यू है और करंट प्राइस से इसको कंपैरिजन करने की कोशिश करेंगे तो 5.99 मतलब छः रुपया इसका करंट प्राइस है। वहीं अगर हम स्टॉक पी से कंपैरिजन करें तो मात्र ग्यारह रुपया है, मतलब इस कंपनी में हमें एक रुपये कमाने के लिए ग्यारह या बारह रुपया जो ये मोटा मोटी प्राइस है, बारह रुपया हम मान करके चल सकते हैं कि हमें एक ग्यारह बारह रुपया इन्वेस्ट करने पड़ेगा एक रुपये कमाने के लिए। तो उस तरह से यहाँ पर स्टॉक पी जितना महंगा होता है उतनी कंपनी महंगी हो जाती है, स्टॉक पी सस्ती होती है तो कंपनी सस्ता होता है। लेकिन आपको ध्यान देखना है कि अगर किसी कंपनी का स्टॉक पी सस्ता है तो उसका फंडामेंटल जरूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि सस्ता तभी होता है जब उसका फंडामेंटल खराब हो जाता है। लेकिन इस दिशा में भी फंडामेंटल अगर हम लोग इस कंपनी का आरओई और आरओसी की बात करें तो दोनों में एक ज़बरदस्त उछाल है। इसलिए मैं आपके सामने इस कंपनी को लेकर के आया हूं और इस कंपनी का भी नाम देख लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो आपको ये कंपनी पहले भी मैंने बताया था, एनसीसी ब्लू वाटर प्रोडक्ट्स, और आज भी पाँच परसेंट के अपर अपर सर्किट के साथ चलती चली जा रही है। तो इन दोनों कंपनियों में जब भी चांस मिले फ्रेंड्स, अगर आप पैसे लगाते हैं तो आपके पोर्टफोलियो में एक मल्टीफोल्ड रिटर्न मिलने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन एक बार अपना रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।